प्यासा कौवा एक बार की बात है किसी जंगल में एक कौवा रहता था एक दिन उसे बड़ी जोर से प्यास लगी वह पानी की तलास में वह बहुत दूर तक उड़ता रहा जैसा कि बच्चों आप चीतर में देख रहे हैं या कौवा है और एक दिन इसे है जो कि बहुत जोर से प्यास लगी चुकि गर्मी का मौसम था और या पानी के लिए बेचायन था कौवा पानी की तलास में इधर उधर उड़ता रहा प्रंतू से कहीं भी पानी नहीं मिला जब वह बहुत ठक गया तो उसे आखिर में एक घड़ा दिखाई दिया कौवे ने जब घड़ा उसे दिखाई दिया तो जाकर देखा तो उसमें बहुत थोड़ा सा पानी था जब वह पानी पीना चाहा तो उसकी चोंच से पानी नहीं भेटा रहा था उसने हर तरफ से पानी पीने की कोशिस की पर सब बेकार गई आखिर बेचैन होग उठा तभी उसे एक उपार सूझा उसके आज पास देखा तो बहुत सारे कंकर पड़े हुए थे वह जो की कंकरों को एकत्रित किया और एक एक करके अपनी चोंच से घड़े में तब तक पान डाला जब तक की पानी उपर नहीं आ गया जैसा की बच्चों आप देख रहे हैं कवा है जो की एक एक करके कंकर डाल रहा है और वह तब तक डालता रहा जब तक की घड़े के मूँ तक पानी नहीं आ गया जब वह देखा की घड़े के मूँ तक पानी आ गया फिर कवे ने अपनी जी भर कर प्यास बुझाई जैसा कि बच्चों आप चीतर में देख रहे हैं कि कवा है जब घड़े में पानी मूह तक आ गया तो वह जी भर कर पानी पिया और अपनी प्यास बुझाई इस तरह कवे ने अपनी मेहनत और सहन सक्ति से अपनी प्यास बुझा कर अपनी जान बचाई बच्चों इस कहानी से हमें यही सिक्षा मिलती है कि मेहनत का कोई दूसरा रूप नहीं है मेहनत से इस दुनिया में हम लोग कोई भी चीज प्राप्त कर सकते हैं बच्चों इसी के साथ यह कहानी यहीं समाप्त होती है हम इसके प्रस्न उत्तर को देख लेते हैं चलिए अब पहला भ्यासम देखते हैं कि पहले चीतर में कववा है जो पेड़ के डाल पर बैठा है दूसरे चीतर में कववा है जो की उड़ रहा है तीसरे चीतर में कववे को एक घड़ा दिखाई देता है चौथे चीतर में कववा घड़े के पास जा कर देखता है तो उसमें पानी है और पाँचवे चीतर में कववा घड़े से पानी पीने का प्रयास करता है लेकिन उसके चोंच से पानी नहीं भेटा पा रहा है छटवे चित्र में कववा है जो कि पानी से पीने के लिए बेचैन हो उठाता है और इसके बाद है जो कि वह एक उपाय सोचने लगता है कववे को लास्ट में उपाय मिलता है कि अपनी अगल बगल के सारे कंकडों को एकत्रीत करके वह घड़े में डालने लगा और वह लगातार तब तक डालता है कि जब तक घड़े के मूँ तक पानी नहीं आ जाता है जब घड़े के मूँ तक पानी आ गया तो कौवे ने अपनी प्यास बुझाई जैसा कि बच्चों आप चित्र में देख रहे हैं कि पहले चित्र में कवा है जो कि प्यास से व्याकुल डाल पर बैठा है उस्रे चितर में कव्वा ऊड़ राहे, इसलिए उड़ रहा है कि उसे प्यास लगी थी, वह पानी की खोज में इधर हुदर उड़ रहा है, तीसरे चितर में कव्वे को Creek गहरा दिखाई देता धे, जाकर वह चौधे चितर में जाकर देखता है, तो पानी है जो कि घड़े में बहुत नीचे तक है वो पी नहीं सकता ऐसा सोचता है चलिए इसके प्रस्णों को हम लोग देख लेते हैं तो पहला प्रस्ण है कववा किसकी तलास में उड़ रहा है तो हम उत्तर लिखेंगे कि कववा पानी की तलास में उड़ रहा है ख़व है कि कववे ने उड़ते उड़ते क्या देखा तो कववे ने उड़ते उड़ते घड़ा देखा कववे की चौच पानी तक पहुँच पाई या नहीं तो उत्तर लिखेंगे कि कववे की चौच पानी तक नहीं पहुँच पाई जैसा कि आप लोग चीत्र में देख रहे हैं, कववा घड़े में मुझ डालता है, लेकिन उसकी चूँच नहीं पहुँच पा रही है, फिर उपाय लगता है सोचने, तब उसे एक उपाय सुचता है, कि अपने अगल बगल के कंकड़ों को इकठा करके वह घड़े में डालना सुरू करता है, और फिर जब घड़े का पानी मुझ तक आजाता है, तो अपना प्यास बुझा पाता है, कववे ने पानी को उपर लाने के लिए क्या किया? तो लिखेंगे कि घड़े में कंकड़ डाला, और तब तक डाला जब तक घड़े के मुझ तक पानी नहीं आ गया कंकर डालने पर क्या हुआ तो लिखेंगे कि घड़े के मूँ तक पानी आ गया कवे की जगा आप होते तो क्या करते तो कवे की जगा अगर हम होते तो घड़े को है जो कि तीर्छा करके है जो कि पानी पीने का प्रयास करते तो बच्चो इसी के साथ या कहानी के प्रस्न उत्तर भी समापत होते हैं अगले पाठ के लिए तब तक के लिए धन्यवाद